हिए गई फेल्कॉम टु माई चैनल आइ ओप ओल यू गुड तो तुम नेल बनाया है we मैंने बनाया है इस कार्ड़ोर्ड से यह काफि लंबा कार्ड़ोरें मैंने टू सीटर डैनिंग टेबिल कुरीदी ती तो उसमें यह कार्ड़ोर nya था एक कार्ड़ोर जो था वह काफी थिक था पर उसमें कहीं कहीं पर बहुत ही जादा दबा हुआ था तो वह पार्ट में यूज नहीं कर पाई तो जो पार्ट उसका अच्छा था उसकी मैंने पहले दो चीज़े बनाई थी यह दूसरा वाला कार्ट वोड है इसकी थिकनेस ठोड़ी सी कम है तो मैं क्य करूँगी मैं दो पार्ट को आपस में जॉइन करूँगी ताकि मुझे एक अच्छी थिकनेस मिले क्योंकि थिकनेस बहुत ही सदा जरूरी है हम जो प्रोडेट बना रहे हैं उसमें स्टडिनेस होनी चाहिए बट अगर आपका कार्डबोर पहले से ही काफी थिक है तो आपको दो पार्ट को इस्टिक करने की कोई जरूरत नहीं है कार्डबोर एक ऐसा मैटेरियल है जिससे आप बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीजें क्रियेट कर सकते हैं विदिन बजट तो मैंने बहुत सारे वीडियोस इस पे बनाए हुए हैं आप चेक आउट कर सकते हो तो आप उसके हिसाब से कटिंग कर सकते हो तो चलीए अब हम अपना टुटियोरियल सिटार्ट करते हैं तो गाइज मैंने इसको प्रिकला करग लिया हुए हैं तो यह जो शेप थिया पेहले से ही जॉइंट थी तो मैंने इसको कट नहीं किया तो मुझे अलग से चॉण्दी न तो यह तो आपके उपर डिबंट करता है कितना बड़ा बनाना चाहते हो तो इसकी जो थिक्नेस है वो है एरांड कि मैं इसको यहां पर से पहले जोइन करों कि आप नचाहिकां किये हैं कि अनदर फिर मैं इसको एसके पींट किये हैं करूँंगी से भी और साइट पर इसके बाद में इसके लिए ये अपर पार्ट करती है अपर पाड़ मैंने इस साइड से और साइट से दो दो इंच एक्स्ट्रा लिया रहे हूं ताकि नहारी जो टेबिस है इसका अपर पार्ट थोड़ा का देखने में अच्छा लगे आप देख सकते हो यह इस करिके से फिर हम इसके अंदर अपने एकॉर्डिंगा पार्टिशन कर सकते हो कि आपको कितने पार्टिशन चाहिए आपको डोर लगाना है उसमें क्या डिजाइनिक करने है तो इसमें भी मैंने दो कड़ी है और इन दोनों को मैं फेविकोल की हल्ग से स्टिक करूंगी और फिर कुछ यह अच्छे से स्टिक हो जाए तो यह हमारा अपर पाट है और अब मैं इसमें ग्लू लगाउंगी और इसको हम अच्छे से स्टिक करेंगे आप इसके ऊपर कुछ heavy item रख दीजे ताकि ये अच्छे से stick हो जाए मैं क्या करती हूँ मैं या तो mattress के नीचे रख देती हूँ या फिर मैं इसके उपर कोई भारी box रख दूँगी तो इस तरीके से आप इसे अच्छे तरीके से stick कर सकते हो अब box के जो sides है अब हम उसको stick करेंगे आप चाहो तो glue gun भी use कर सकते हो और मैं यहाँ पर white tape लगा रही हूँ paper tape ताकि जो मैंने glue लगाया है वो जल्दी से stick हो जाए क्योंकि favicle थोड़ा सा time लेता है stick होने में तो अभी मेरा जो base है वो almost ready है bottom part में मैं एक और cardboard stick कर रही हूँ और मैं यहाँ पर इसके legs बनाने के लिए आप यह rolls देख सकते हो मैं use कर रही हूँ पर मैं literally आपको बता रही हूँ यह rolls जो थे वो study नहीं है तो मैंने बाद में इसको change करने वाली हूँ मैं कुछ जादा विर्द की जो होगी वो लगाऊंगी क्योंकि बहुत ही पतले लगाने से जो हमारा storage है वो अच्छे से weight नहीं ले रहा है तो अगर आपके पास कोई box पड़ा हो cardboard का आप वो use कर सकते हो कुछ plastic के डब्बे पड़े हो आप वो use कर सकते हो इसके legs बनाने के लिए तो आप देख सकते हो अभी मेरा जो base है वो एकदम ready है अच्छे से stick हो चुका है अब मैं इसका front door बना रही हूँ ये optional है आप चाहो तो open storage भी बना सकते हो तो मैं यहाँ पर पहले pencil से draw कर रही हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पे cutting करूँगी तो cutting करते वक्त आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि जो हमारा door वाले sides होते हैं वो हमें back side से cut करना है और उसको हम सिर्फ half ही cut करेंगे अभी आप देखोगे कि जो मेरे doors हैं वो कैसे easily open हो रहे हैं आप देख सकते हो कि मैंने इसको back side से मैं cut कर रही हूँ और इसको हमें पूरा नीचे तक लेके नहीं जाना है पूरा cut नहीं करना है इसको हम बिल्कुल अपर पार्ट से cut कर रहे हैं ताकि हम easily front side से door को open कर पाएं सो गाई सबसे जादा जो hard work है इस storage को बनाने में वो main इसका जो front door है उसको ही बनाने में मैंने सबसे जादा time spent किया है क्योंकि मैं थोड़ा सा rustic look चाहती थी इसलिए मैंने इस पे इतना work किया अब आप देखिए ये कैसे easily open हो रहा है तो same इसी method से हम दोनों sides कर लेंगे और अब हम क्या करेंगे इसके उपर मैंने पतली पतली सी sticks कट की हैं cardboard की और उसको मैं यहाँ पे stick करने वाली हूँ जैसा कि मैंने बोला कि मैं इसको थोड़ा सा rustic look देने वाली हूँ front part को अब मैं storage के अंदर के part का partition दे रही हूँ तो इसमें मैंने सिर्फ तीन partition दिये हैं एक मैंने long रखा है और एक तरफ मैंने दो partition दिये हैं यह totally आपके उपर है आप कैसे रखना चाहते हो और इसके बाद मैं यहाँ पे मैं white tape लगा कि जो edges हैं उनको height कर रही हूँ यह भी optional है आप चाहो तो करो चाहो तो ना करो क्योंकि वैसे भी मैं यहाँ पे door लगाने वाली हूँ अभी मैं fevicole की help से door को यहाँ पे stick कर रही हूँ और white tape की help से थोड़ा सा उसको pressure देने के लिए मैं white tape लगाऊंगी ताकि मेरा जल्दी stick हो जाए आप चाहो तो glue gun यूज कर सकते हो तो इसको rustic look देने के लिए मैं यहाँ पर tissue paper से deco patch कर रही हूँ front part में और हम इसको अच्छे से dry करेंगे then इसके बाद में हम आगे का काम करेंगे आप चाहो तो directly color भी कर सकते हो so अभी ये dry हो चुका है अब मैं क्या करने वाली हूँ इसका जो front part है उसको छोड़के बाकी जितना भी area है मैं वहाँ पे wallpaper इस stick करूँगी आप चाहो तो wallpaper की जगा कोई भी printed paper, plain paper जो भी हो आपके पास में वो आप stick कर सकते हो और मैं इसको wooden look दे रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे brown color का paper यूज़ किया है और आप अपने according इसको cut कर सकते हो और stick कर सकते हो किसर बाद सकते हो किसर दो पेमा को очज है किसर बातम इसका है मैं अभी अपर पार्ट को स्टिक कर रही हूँ जो हम इस स्टोरेज के उपर फिक्स करने वाले हैं तो आप देख सकते हो ये कलर कितना अच्छा लग रहा है आप कोई भी कलर चूस कर सकते हो इस टोटली योड च्वाइस और स्टिक करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि एकदम से आपको पूरा बैक साइड नहीं हटाना है थोड़ा थोड़ा करके हटाईए ताकि अच्छे से स्टिक हो अच्छे से स्टिक है सो अब मैं इसके लेग्स स्टिक कर रही हूँ पर आपको मैंने जैसे बताया जो लेग्स हैं वो बहुत जादा स्ट्रॉंग नहीं है तो मैं बात में इसको चेंज करूँगी कुछ जादा विड्स की चीज लगाऊंगी बट आपको मैं पहले से बता रही हो इसलिए आप कुछ अच्छी विड्स की चीज यूज कीजेगा सो मेरा वाल पेपर का काम अल्मोस्ट फिनिश हो चुका है अब मैं क्या करूँगी डार्क ब्राउन कलर मैं डोर में करूँगी और मैं थोड़ा बहुत उसको जो मेरा वाल पेपर है उसके कलर से मैच करने की कोशिश करूँगी क्योंकि जो हम डीको पेच करते हैं उसके उपर हम वाल स्टीकर नहीं स्टिक कर पाएंगे क्योंकि वो रफ एरिया है तो चलिए अब हम अपना डोर कलर करते हैं सो कलर करने के बाद हम इसे ड्राइ करेंगे और हमारा यूनिक कार्डबोर्ड स्टोरेज इस रेड़ी आप कार्डबोर्ड का बहुत ही मल्टी परपस यूज कर सकते हो मैंने अपने चैनल पे बहुत सारी वीडियो शेयर किये हैं ब्ली चेकेर कारे स्ट्राइबी और पीडिए वीडिए अपी च्राफटिंग औरन वार्ड टेकेर